चुनाव आयोग से कॉंग्रेस को जटका पस गए कॉंग्रेस के सीनियर नेता इलेक्शन कमिशन का बड़ा एक्शन इंडी गड़ बंदन की बड़ी मुश्किलें नमस्कार मैं हूँ परविन शेख आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी की स्पेशल स्टोरी 2024 रोगसभा चुनाव में विपक्ष ने सबसे ज़्यादा सवाल इलेक्शन कमिशन को लेकर खड़े किये ना सिर्फ सवाल उठाए बल्कि यहां तक कहा गया कि चुनाव आयोग बीजेपी के लिए काम करता है इसके साथ ही कॉंग्रिस से लेकर विपक्षी तमाम पार्टियों ने चुनाव आयोग में कई शिकायते भी दर्ज कराई कॉंग्रिस तो यहां तक कह चुकी है कि आयोग उनकी शिकायतों पर सुनवाई तक नहीं कर रहा है वहीं वोटों की गिंती की जो प्रक्रिया थी उसको प्रभावित करने के लिए आरूपों को लेकर चुनाव आयोग ने कॉंग्रिस की वरिश नियता जैराम रमेश को नोटिस भेज कर तीन जून की शाम साथ बजे से पहले जवाब देने को कहा था जैराम रमेश ने एक जून को आरूप लगाया था कि केंद्रिय ग्रवंत्री अमिशा मदगर्ना से पहले जिला अधिकारियों को फोन कर धमका रहे हैं जिस पर आयोग ने रविवार को नोटिस भेजते हुए कहा था आचार सहीता के दोरान सभी अधिकारियों को चुनाव आयोग को रिपोर्ट करना होता है और वो सिर्फ चुनाव आयोग के आदेश पर काम करते हैं जो आरूप आपने लगाये हैं वैसी कोई रिपोर्ट किसी भी जिला अधिकारी ने नहीं की है मदगर्णा की प्रक्रिया बेहत महत्पूर्ण है और पब्लिक में दिये गए आपके बयान संदे पैदा कर रहे हैं पब्लिक के हित के लिए इन पर संग्याल लेना जरूरी है लेकिन चुनाव आयोग ने जैराम रमेश की इस अपील को भी सोंबार को उस वक्रिश कर दिया जब उन्होंने कहा कि वो अपने आरूपो के पक्ष में सबूत या आंक्रे पेश करें और जवाते हैं आयोग के अनुसार अगर जवाब नहीं मिला तो माना जाएगा कि मामले में कहने के लिए आपके पास कुछ भी ठोस नहीं है और चुनाव आयोग तो एक्शन लेने के लिए आगे की कारवाई करेगा चुनाव आयोग के इंतेवरों से साफे की अब जैराम रमेश की खैर नहीं है वो बुरी तरह से फस चुके हैं क्योंकि चुनाव आयोग ने तीन जून की जो डेडलाइन दी थी और शाम साथ बजे तक जवाब मांगा था लेकिन जैराम रमेश ने अपना जवाब और अपने बयान के लिए कोई सबूत पेश नहीं किया जिससे साफे की जैराम रमेश ने चुनाव आयोग पर जूटे आरूप लगाय थे विसे चुनाव आयूग ने भी जैराम रमेश के आरूपों को पूरी तरह खारिश कर दिया था और कहा था कि किसी भी डियम पर गलत दबाव डालने की कोई कोशिश प्रकाश में नहीं आई है यानि कॉंग्रिस के सीनियर नेता अब बड़ी मुसीबत में फस सकते हैं चुनाव आयूग ने कॉंग्रिस नेता जैराम रमेश की उस याचेका को खारिश कर दिया जिसमें उन्होंने सबूत देने के लिए एक हफ़ते का वक्त मांगा था दरसल जैराम रमेश ने आरूप लगाया था कि केंद्री ग्रमंत्री अमिश शा लोगसभा चुनाव के मतदान समाप्त होने के बाद से एक सो पचास दिला अधिकार यानि डेम को फोन किया था और चुनाव आयूक ने रमेश से तथ्यात्मक जानकारी और विबरन मांगा था कॉंग्रिस नेता को आयूक ने सोमवार शांद साथ बिजय तक जवाब देने के लिए कहा था और इससे पहले दिन मुखे चुनाव आयूक तुराजिव कुमार ने जैराम रमेश के आरूपों पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि अफ़वाएं फैलाना और हर किसी पर शक कि लार्ज नंबर में आरोज को इंफ्लूइंस कर दिया गया है कैसे हो सता है देश में वो जो मैंने जिनकी फोटोस दिखाई थी आपको जो काम कर रहे हैं पिसले तिन-तिन महीने से गर्मी में कोई पूरी कंट्री के 800, 900, 700, 600, 500 लोगों को इंफ्लूइंस कर सता है कर सता है तो बताइए किस ने कि हम उसको सजा देंगे हम उसको सजा देंगे उसे बताना चाहिए कि किस ने किया काउंटिंग से पहले बताना चाहिए किस ने किया तो कॉंग्रिस ने था जैराम रमेश के बयान पर मुख्य चुनाव आयोग ने अपने इंतेवरों से साफ कर दिया कि उन्हें बक्षा नहीं जाएगा अगर जो आरूप इसी पर लगाए गए हैं उनके सबूत नहीं दिये गए तो आयोग जैराम रमेश के खिलाव जबरदश एक्षन ले सकता है दरसर जैराम रमेश ने एक जून की शाम को एक्स पर एक पोस्ट साजा की ती जिसमें उन्होंने दावा किया था कि निरवर्तमान ग्रिवंतरी आसुबा से जिला कलेक्टर से फोन पर बात कर रहे हैं अब तक 150 अफसरों से बात की जा चुकी है अफसरो सत्ता से बाहर होंगे एवं इंडिया गडबंदन भी जाई होगा अफसरों को किसी प्रकार के दवाब में नहीं आना चाहिए वो सम्विधान की रख्षा करनी चाहिए वो निगरानी में हैं इंडिय गडबंदन के नेताओं ने चुनावायोग से मुलाकात की थे इस प्रत चुनावायोग से यहाँ पर सामें इवियंग काउंटिंग पोस्टल बैलेट और चुनाव नतीजों से जुड़े मुद्दों को सामने रखा था चुनावायोग से मुलाकात के बाद मीडिया से बात करते हुए कॉंग्रेस ने था अभिशेक मनुसिंग भी ने कहा था कि प गिंती पहले ही की जाएगे उन्होंने कहा कि हमारी शिकायक थी कि चुनाव आयोग ने 2019 की डेडलाइन से इसे हटा दिया है इसका परिणाम यह है कि पूरी गड़ना हो जाए उसके बाद अंद तक भी पोस्टल बैलेट की गिंती की गोशना करना अनिवारे नहीं रहा है य शिफसेना यूबिटी ने उठाए थे सवाल शिफसेना यूबिटी के निता संजी राउत ने भी चुनाव आयोग की निश्पक्षता पर सवाल उठाए मीडिया से बात करते हैं उन्होंने कहा कि चुनाव आयोग के बारे में लोगों के मन में बहुत शंकाय है चुनाव आ और चैनलों का पूरा फोकस उनके पास आता है एक प्रकार से ये चुनाव सहिता का उलंगर है जैराम रमेश ने कहा कि देश के ग्रहमंत्री देश के 150 कलेक्टर्स और डियम को फोन करके जो जानकारी देते हैं ये कोड ओफ कंडक्ट का उलंगर है पूलिंग एजंट्स को जि दूसरी सत्ताधारी पार्टी हो चुनाव आयोग वीजेपी की शाहिखा की तरह काम कर रही है इसलिए इस देश का लोकतंत दस सालों से खत्रे में हैं आमाद्मी पार्टी ने क्या कहा आमाद्मी पार्टी के नेता और राज्य सभा सांसा संजे सिंग ने आरोफ लगाय कि चुनाव आयोग निश्पक्ष संस्था की तरह काम नहीं कर रहा है मेडिया से बात करती है कि चुनाव आयोग कोई व्यंग रचनाकार नहीं है वह कोई कभी समेलन का मंच नहीं वह एक गंभीर संस्था है उसकी गंभीर जिम्मिदारी है उन्हें कुछ प्रशनों का करा रहे हैं राजनेतिक पार्टियों के प्रती आपकी जवाब देही है अपको निश्पक्ष चनाव करवाने के लिए तो अंखा मिलती है अगर आप से कोई प्रशन पूछ रहा है तो आप व्यंग क्यों मार रहे हैं उसका समाधान करिए ना उन्होंने कहा कि आम आदमी प प्रतिशत पोस्टल बैलेट हैं उनकी गिंती अंतिम राउंड की इवियम से पहले घुशित होनी चाहिए इतनी सी बात संजे सिंग ने कहा कि एक राजनेतिक पार्टी की नेता की तरह बात नहीं करनी चाहिए चुनावायों को वो किसी राजनेतिक पार्टी की नेता नहीं पी डव्यूडी नहीं थे दीरे दीरे यह संक्या बढ़ रही है जरूरी सेवाओं वालों को मिलनी चाहिए जो हमने भी किया है उन्होंने कहा कि रूल साफ है कि पोस्टल बैलेट की गिंती पहले शुरू होगे देश के सभी सेंटर पर यह सबसे पहले शुरू होगी जिसमें कोई शक नहीं है और इसके आदे घंटे के बाद एवियंग की काउंटिंग शुरू होती है एक साथ तीन तरह की काउंटिंग चलती है यह 2019 में हुआ यह 2022 के चुनावों में भी हुआ है और यह अरुनाचल और सिक्किम प्रदेश में भी हुआ हम बीच में इसे बदन नहीं सकते राजिव कुमार ने साफ का है कि रूल कहता है कि तीनों काउंटिंग शुरू होंगी और निर्विरोध रूप से आखिर तक चलती रहें यहां पर चुनावायों को भी खासरों से प्रेस कॉन्फरेंस करनी पड़ी और विपक्ष के सभी आरुकों का पूरा जवाब द सब्सक्राइब करें अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और हां बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे वीडियो अग नोटिफिकेशन पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुर्णने के लिए शुक्रिया